सिर्फ 20 दिन बचे हुए हैं RO ARO 2023 के प्री एग्जाम में, ठीक है। अब क्या करना है, कैसे करना है, कितना करना है, सारी चीजें इस वीडियो में समझ लीजिए। पहली बात तो भाई आरओ का जो एग्जाम होता है दो स्टेज की प्रोसेस है, एक होता है प्री, एक होता है मेंस। RO ARO के एग्जाम में इंटरव्यू नहीं होता है, बस इसी वजह से आरओ का हमेशा प्री टफ आता है। एग्जाम्पल के लिए आप RO ARO 2021 का जीएस का पेपर देख सकते हैं, ठीक। अब इसमें समझिए प्री में 200 क्वेश्चन आएंगे, 200 नंबर के होंगे, वन थर्ड निगेटिव मार्किंग है, 140 का जीएस प्लस रीजनिंग आएगा और 60 नंबर का हिंदी आएगा, ठीक है। आपका अगर आपको कट ऑफ निकालना है, सिर्फ उसी के लिए मैं बता रहा हूं लास्ट के 20 डेज में करना क्या है, लास्ट के जो 20 डेज बचे हुए हैं उसमें क्या क्या कर सकते हैं आप। सबसे पहले टारगेट करिए कि आपको सिर्फ और सिर्फ कट ऑफ के लिए मेहनत करनी है, ठीक है। प्री में ज्यादा नंबर लाके कुछ हासिल नहीं होने वाला है। कुछ लोग मेरे पास आते हैं, कहते हैं चल हमको प्री में टॉप करना है। भाई प्री में टॉप करके क्या हो जाओगे? प्री में सिर्फ एलिमिनेशन स्टेज है, ठीक। जो RO ARO का सिलेक्शन होता है वो सिर्फ मेंस के बेसिस पे होता है, ठीक। हाँ, लेकिन प्री के पेपर को जानबूझ के आयोग टफ रखता है ताकि एलिमिनेशन हो जाए जो भी नॉन सीरियस कैंडिडेट है। तो 200 क्वेश्चन, 200 नंबर आपको चाहिए कितने कट ऑफ के लिए? करीबन अगर आप जनरल में है तो 130-35 नेट में चाहिए फाइनली, निगेटिव मार्किंग के बाद वन थर्ड। समझ में आ रही बात? बाकी सब कैटेगरी का तो इससे कम ही जाता है। टारगेट रखिए आप अपना करीबन 145 नंबर पे, और बिल्कुल अचीव किया जा सकता है ये। मेहनत करनी पड़ेगी, लेकिन लुल्ल बन के नहीं हो पाएगा ये। लगातार मेहनत करनी पड़ेगी, पूरी एनर्जी लगानी पड़ेगी यहाँ पे, पूरी इफिशियंसी लगानी पड़ेगी और बॉडी के पुर्जे पुर्जे को इसमें लगाना पड़ेगा, तभी हो पाएगा ये। नींद कम करनी पड़ेगी, सबसे पहली बात तो ये है। नींद उसी टाइम लीजिए जब बहुत जो है मोस्ट इफिशिएंट जो आवर्स होते हैं, करीबन 9 बजे रात से लेके 12-1 बजे तक, ठीक है। 3-4 घंटे ज्यादा छात्र जीवन में 4 घंटे से आसपास इससे ज्यादा नींद नहीं लेनी चाहिए, नहीं तो जीवन भर रोना पड़ता है। अभी मेहनत कर लो तो जीवन भर खुश रहोगे, इसीलिए बता रहे हैं जो चीज उतना सुनो बस। डेली आपको अगर 145 का टारगेट लेके करीबन 130-35 तक लाने हैं तो डेली आपको कम से कम इस समय मैक्सिमम टाइम अपना पढ़ाई में देना पड़ेगा। 3-4 घंटे की रात में 9 बजे से लेके 12-1 बजे तक नींद ले ली, ठीक है। उसके बाद आपके पास पूरा दिन है, 2-4 घंटे मान लो जो दैनिक क्रियाएं वो सब करके भी आपके पास 13-14 घंटे निकाले जा सकते हैं अभी। ये ऐसा नहीं कि कोई बिरली बात मैं बोल रहा हूं, बिल्कुल एक्सेप्शनल है, कोई पढ़ ही नहीं सकता। लोग करते हैं भैया, ये नहीं कि लगातार पढ़ते रहना है, उसका भी बता रहा हूं। 12 से 14 घंटे का आप अपना टारगेट रखिए, 8 घंटे पढ़ने का टारगेट रखिए और डेली 3-4 घंटे प्रैक्टिस का टारगेट जरूर होना चाहिए। एग्जाम से पहले आप हैबिचुअल होने चाहिए। युद्ध लड़ने जा रहे हो वहां पे, वहां पे सबके पास समझ रहे हैं कि यहाँ पे 11 लाख लोग में से 6165 लोग ही सिलेक्ट होने मेंस में, और ये सच्चाई है, डेटा है, ये फैक्ट है ये बिल्कुल। आप युद्ध लड़ने जा रहे हैं, वहां पे सब लोग तलवार भाला लेके आए, आप झाड़ू की सीख लेके जाओगे, पेल दिए जाओगे तुरंत। इसीलिए पूरा अपने आप को तैयार करके जाएं।
ठीक है, लुल्ल बन के जाने की जरूरत नहीं है, मजबूत बनिए। आठ घंटे की पढ़ाई करिए, रिवीजन करिए, चार घंटे प्रैक्टिस करिए, यही आपको मजबूत बनाएगी। अगर सिर्फ पढ़ते जाओ पढ़ते जाओ प्रैक्टिस नहीं करोगे तो फिर वो स्मार्ट गेस वाली जो एक चीज होती है ना, वो नहीं आ पाती है। एग्जाम से पहले आप चाहे जितना भी पढ़ लो, अगर आपने प्रैक्टिस नहीं की है RO ARO 2023 के प्री एग्जाम से पहले, या फिर देखिए आरओ और पीसीएस एग्जाम के प्री से पहले अगर आपने कम से कम दस हजार क्वेश्चन नहीं लगाए हैं एमसीक्यू, तो मुश्किल है सिलेक्शन। पढ़ना जरूरी है, पढ़ना इस तरह से होता है कि आप पहचान सके कि ऑप्शन को कैसे पहचाना जाए, लेकिन पढ़ाई के साथ अगर वो चीज आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे, उसकी हैबिट नहीं बनाएंगे, तो एग्जाम के दिन में क्या परफॉर्म करोगे, घंटा। इसीलिए पढ़ने भी जरूरी है और प्रैक्टिस भी जरूरी है। आठ घंटे पढ़ना पड़ेगा, चार घंटे प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। ठीक है, अब आप समझिए 200 नंबर का पैकेज, 60 नंबर की आती है हिंदी, 140 का आता है GS plus reasoning. Priority wise आपको टारगेट करना है, सारे सब्जेक्ट नहीं पढ़ना है, जितना इंपॉर्टेंट होता है वही पढ़िए। सबसे इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है हिंदी। हिंदी के लिए स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज की जो पापा पीडीएफ दी है, पापा वीडियो नया वाला जो दिया है सोलह घंटे का, बिल्कुल यूपीपीएससी आयोग के बिल्कुल लेटेस्ट ट्रेंड और पैटर्न पर है, और जो आयोग मानता है वही ऑथेंटिक और जेन्युइन सोर्सेज है उसमें सारे। ये आप समझ लीजिए, वो पढ़ के ही जानी है। पापा पीडीएफ आप पढ़ के जाइए, अगर वीडियो देख रहे हैं तो तीन चार बार रिवीजन करके जाइए। उसके साथ RO ARO की जो स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज की पेड क्विज में हिंदी के सात आठ हजार क्वेश्चन कराए, वो आप जरूर लगा लेना। अगर इसके साथ हो सके तो टेस्ट सीरीज के हिंदी के क्वेश्चन लगाए जा सकते हैं, अदरवाइज इतना दोनों में काफी है। हिंदी के साठ नंबर में से अगर आपके पचास मतलब चौवन से कम आ गए आपके, तो फिर आप मतलब देखो जीएस का वैसे भी टफ आएगा। हिंदी में ही जितना मैक्सिमम आप खींच सकते हो खींच सकते हो। हिंदी में टारगेट रखना चाहिए चौवन पचपन तो कम से कम लाने पड़ेंगे आपको। और लोग साठ में साठ नंबर लाते हैं, ये कोई एक्सेप्शनल बात नहीं है, कोई बहुत बड़ा तीर भी नहीं उखाड़ लेते हैं वो लोग। Simply study for civil services के पापा PDF paid quiz test series लगा लेंगे तो इतने लाए जा सकते हैं, और हर बार लोग लाते भी हैं। इतने पे टारगेट करना पड़ेगा। हिंदी सबसे बड़ा सब्जेक्ट है आरओ का। प्री में तीस परसेंट वेटेज है इसका। अगर वो पूरा आपने गपच लिया ना तो प्री का कट ऑफ निकालने में बहुत आसानी हो जाएगी। भाई आरओ का प्री मैंने बताया ना, पीसीएस के तक से प्री के पीसीएस के प्री से भी टफ हो सकता है। तो पहला प्रायोरिटी है आपको हिंदी। डेली जो जितने भी आप घंटे दे रहे हैं, जैसे मैंने बोला आपको आठ नौ घंटे पढ़िए, तीन चार घंटे प्रैक्टिस करिए कम से कम, उसमें एक डेढ़ घंटे दो घंटे कम से कम हिंदी को दीजिए ही दीजिए। ठीक, नंबर दो पे है करंट अफेयर। एक होता है टोटल करंट अफेयर, एक होता है यूपी का करंट अफेयर। टोटल में आता है नेशनल इंटरनेशनल, जितना भी हो गया, summit, award, sport, honour, ranking, ये सब कुछ होता है उसमें। इसका पापा वीडियो हम आपको दे देंगे कल, ठीक है भैया जी और बहनी जी।
इससे आपके 25 क्वेश्चन आपके कम से कम कवर हो सकते हैं। तो करीबन 20 25 25 क्वेश्चन के आसपास करंट अफेयर के टोटल वाले इस पापा से कवर हो जाएँगे। और कहीं कोई मैगजीन मत देखो, कुछ मत पढ़ो, ये मैं बता रहा हूँ आपको हर बार। यूपीपीएससी के एग्जाम से पहले हम लोग बताते हैं कि भाई इतना कर लो। पिछले आठ सालों से यूपीपीएससी के जितने एग्जाम हुए उसमें से पूरे के पूरे ऑलमोस्ट करंट अफेयर आया है स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज से, सारे लोग मिला सकते हैं। एक आध कभी कोई छूट गया हो तो बात अलग है, जब दो तीन साल पहले का पूछने लगते हैं तब, otherwise study for civil services से पूरे आते हैं। बाकी आप पूरी मार्केट की मैगजीन भी पढ़ डालो ना तो भी पूरे नहीं ला पाओगे। सिर्फ एक जगह आपको एक पापा देखना है टोटल करंट का, जो कल आ जाएगा हमारे चैनल पे, वो कर लिया, टोटल पापा हो गया। यूपी का पापा दे ही चुके हैं लास्ट करीबन ट्वेल्व मंथ का, उसको देख डालो। तो यूपी और नेशनल नेशनल ये यूपी और टोटल करंट अफेयर मिला के लगभग तीस क्वेश्चन आ जाते हैं। इतना आप कर सकते हैं, साठ तीस नब्बे क्वेश्चन पे टारगेट कर लिया आपने। अब आप समझिए इकोनॉमिक सर्वे बजट का कई लोगों का कंफ्यूजन है। देखो RO ARO का पेपर होगा 2023 वाला 11 फरवरी 2024 को, ठीक। इकोनॉमिक सर्वे आता है हर बार की तरह इकतीस जनवरी को, एक जन एक फरवरी को आएगा बजट। आरओ का पेपर बन जाता है करीबन 20 दिन पहले। तो भैया जो अभी आने वाला इकोनॉमिक सर्वे और बजट वो नहीं आएगा, जो पहले आ चुका है इकोनॉमिक सर्वे बजट और यूपी का बजट वही आएगा, उसका डेटा फैक्ट रिवीजन कर लेना, वो हम दे भी चुके हैं उसके पापा वीडियो, ठीक है। ये और कर लोगे तो इकोनॉमी के करीबन पांच छह क्वेश्चन करंट अफेयर वाले इसी से कवर हो जाएंगे। और बताओ, ठीक है, कितना हो गया, साठ तीस नब्बे, ठीक है, और प्लस पांच ये पंचानवे। इसके अलावा सबसे हाई यील्ड जो टॉपिक है RO ARO का वो है मिसलेनियस, जिसमें census, urbanisation, ISFR, tiger report जो है, एनिमल हस्बेंड्री वाली हो गई, एग्रीकल्चर डेटा हो गया, मिनरल डेटा हो गया। एग्रीकल्चर डेटा भी बदलता है इकोनॉमिक सर्वे से, तो यानी कि एग्रीकल्चर डेटा जो हमने दिया वही सत्य है अभी आपके लिए, ठीक है। तो क्योंकि पेपर बीस दिन से पहले बन चुका है ना, तो वही डेटा मानेंगे। तो उसके बाद मिसलेनियस देख डालो, करीबन बीस क्वेश्चन आपके इससे बन सकते हैं, ठीक। कितना हो गया ये, करीबन 110-15 क्वेश्चन तो इतने से ही हो गए आपके, समझ रहे हैं आप। इसके बाद भाई RO ARO के फेवरेट टॉपिक में से है यूपीजी के, उसको जरूर पढ़िए एक बार। हमारा जो है पापा वीडियो भी दिया हुआ है, चार पांच घंटे का देख डालिए, चार पांच क्वेश्चन उससे आप पा सकते हैं, ठीक। तो करीबन 120 के आसपास तो ये क्वेश्चन हो गए। फिर आप ये समझिए रीजनिंग के क्वेश्चन आते हैं। अब देखिए रीजनिंग जो आती है RO ARO में बहुत टफ लेवल की नहीं आती है। तो जो लोग इंजीनियर हैं या फिर कोई एसएससी वगैरह के एग्जाम क्लियर किए हुए हैं, अच्छी उनकी एप्टीट्यूड और रीजनिंग स्किल्स हैं, तो वो लोग सिर्फ पीवाईक्यू देख डालिए दो चार सालों के, उतने से ही वो पूरे कर लेंगे। जो नहीं है उनके लिए एक पापा वीडियो दिया गया, बिल्कुल डिटेल में स्मार्ट बोर्ड पे समझाते हुए स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज के चैनल में मैम ने पढ़ाया है, बहुत शानदार पढ़ाया। उतने वीडियो को देख लीजिए, साढ़े पांच घंटे का है सिर्फ, एक बार बैठो तो कवर हो सकता है।
उतना अगर आप कर ले उतने से हो जाएगा। देखो RO ARO के रीजनिंग में कुछ फिक्स सेट ऑफ क्वेश्चन है, बस वही देते हैं, वही डायरेक्शन, वही क्लास की रैंकिंग के सवाल कि भाई आगे से इनका नंबर ये है, पीछे से ये है, बीच में ये बैठा है, इसका नंबर बताओ, वही जो है नंबर पैटर्न वाले, वही जो है ये A B C, A B C D, इस तरह से जो सवाल आ जाते हैं, बहुत मतलब हलवा टाइप के सवाल होते हैं, कोई उसमें बड़ा तिकड़म नहीं है। पीवाईक्यू लगाइए, जो हमने पापा वीडियो दिया उसको देख लीजिए, उतने से हो जाएगा, क्योंकि पापा वीडियो में हमने बेसिक से लेके पूरा कवर कर दिया है जितना भी आ सकता है, ठीक है। तो इतने से रीजनिंग हो जाएगा। पंद्रह सवाल तो यही से आप निकाल सकते हैं। अगर साइंस साइड वाले हैं तो अपने आप निकल जाएंगे, आर्ट साइड वाले हैं तो थोड़ी प्रैक्टिस करके पांच घंटे साढ़े पांच घंटे की वीडियो देख के आ जाएगा। आप समझ रहे हैं, गिन रहे हो, एक सौ तीस हो गए थे और पंद्रह सवाल एक सौ पैंतालीस के आसपास, तो यहीं पहुंच गए एक सौ चालीस पैंतालीस। अब भाई बाकी सब्जेक्ट का ऐसा तो है नहीं बिल्कुल ही छोड़ दोगे। हिस्ट्री में मॉडर्न वाले पे थोड़ा ज्यादा फोकस कर लेना। आपने हमारा जो वीडियो देखा होगा, अभी हमने हिस्ट्री का पापा वीडियो दिया है, ज्योग्राफी का पापा वीडियो दिया है। भाई RO ARO के लिए ज्योग्राफी बहुत स्पेशल टॉपिक है। ज्योग्राफी से क्वेश्चन दबा के पूछता है RO ARO में, करीबन बीस बाईस तेईस क्वेश्चन तक आ सकते हैं ज्योग्राफी से। जो अभी हमने ज्योग्राफी का पापा वीडियो दिया है करीबन होगा शायद सोलह सत्रह अठारह कुछ बीस घंटे का, उसको देख डालो भैया, उसमें खजाना है बीस पच्चीस क्वेश्चन का, बीस बीस से तेईस क्वेश्चन तक। और जो हिस्ट्री वाला दिया है उसमें भी आपको एटलीस्ट मॉडर्न वाला सेक्शन देख लो, और एंशिएंट और मिडिवल में जहां जहां टेबल्स वगैरह आई हैं, जो लिस्ट विस्ट आई है, हायरार्की आई है, क्रोनोलॉजी आई है, उस टाइप की चीजें देख डालो, एटलीस्ट इतनी चीजें देख डालो। तो ये हो गया हिस्ट्री। पॉलिटी, पॉलिटी में क्या जो कॉन्स्टिट्यूशन की इंपॉर्टेंट चीजें हैं, जो जितने भी जो है शेड्यूल्स हो गए, ठीक है, जितने पार्ट्स हो गए, मोस्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हो गए, इस तरह से चीजें पढ़िए। कितना जो बहुत हमने दिया हुआ है इसमें, मेरे हिसाब से आप इसमें जो पॉलिटिकल लिस्टिंग वाला भी अगर आप वीडियो देख ले सात आठ घंटे का, उतना ही पूरा कवर कर देगा इसमें, ठीक। इन्वायरमेंट का तो बहुत छोटू सा हमने दिया हुआ है एक लिस्टिंग पापा वीडियो, एटलीस्ट उसी को देख डालिए, उसी में कवर हो जाएगा। अभी लेटेस्ट वाला जो फिफ्थ वर्जन वाला दिया है वही पढ़ डालो। जो लोग फ्री हमारे इनिशिएटिव फॉलो करते हैं उनके लिए स्टडी बता रहा हूँ। पेड ग्रुप में तो बाकायदा हमने सारे सब्जेक्ट की पीडीएफ वगैरह दी हुई है, ठीक है। इतना अगर आप कर लेंगे, लास्ट पे जो है इतने पे इन्वायरमेंट साइंस में भी जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीजें हैं, लिस्ट ऑफ डिसीजेस हो गई, ठीक है, इन्वेंशंस वाले आ जाते हैं सवाल, तो जो जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें उतना भी थोड़ा बहुत देख के जाएंगे, इतना काफी है। देखो पीवाईक्यू पे ज्यादा फोकस ना करना, पांच छह सात क्वेश्चन से ज्यादा नहीं आते हैं। पूरे 200 में 200 करने की कोशिश मत करना, नहीं कर पाओगे, आज तक कोई नहीं कर पाया है, आयोग करने नहीं देगा, क्योंकि आयोग 200 के 200 सवाल सही नहीं देता है, ये समस्या। इस तरह से अगर आप लगोगे सब कुछ हासिल किया जा सकता है, लेकिन समस्या वही है कि मेहनत करनी पड़ेगी।
अब आप लोगों में से कई लोग की क्वेरी आ रही है कि सर बहुत डर लग रहा है, एक चीज पढ़ रहे हैं दूसरी भूल जा रहे हैं, दूसरी पढ़ रहे हैं तीसरी भूल जा रहे हैं। ये डर स्वाभाविक है। जो लोग आप लोगों में से टॉप करने वाले हैं इस एग्जाम में, उन लोगों को भी डर लग रहा होगा। डरना जरूरी है यहाँ पे। अगर आप डर नहीं रहे हो ना तो दो केस है, या तो आप लुल हो एकदम, और या फिर आप ये एग्जाम के लिए बिल्कुल ही सीरियस नहीं हो। मतलब सिंपल बात है, या तो आप मूर्ख हो और या फिर बिल्कुल अनजाने हो। इस एग्जाम की जो है इंपॉर्टेंस नहीं समझते हैं। इसके जो कंटेम्प्रेरी जितने भी एग्जाम्स होते हैं, एसएससी वगैरह के, उन सब के, उन सब में टफेस्ट एग्जाम है ये। हलवा नहीं है, लेकिन मेहनत करके अचीव किया जा सकता है। देखो RO ARO के एग्जाम में सिलेक्शन लेने के लिए ये जरूरी नहीं कि आप इंटेलिजेंट हो, लेकिन डेलीजेंट होना बहुत जरूरी है। लगातार पढ़ना पड़ेगा, प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, रिवीजन करना पड़ेगा। एक और चीज मैं लास्ट में जाते जाते बताता हूं, अगर आपने स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज की एससीएस डेली क्विज वाले के जो पेड क्विज के सवाल है करीबन लास्ट के पांच सालों के, वो लगातार आप कर रहे हैं, आप यकीन मानिए तीस चालीस सवाल आपको ऐसे ही मिल जाएंगे, वहीं से ऐसे ही उड़ा दोगे। और अगर आपने RO ARO 2023 की पेड क्विज लगा ली है जो हमने कराए हैं बारह चौदह सवाल, अभी भी टाइम है, अभी भी कर सकते हो। कुछ लोग कहते हो हम कोई कर पाएगा, यार कैसे नहीं कर पाओगे यार, करना नहीं चाहते हो तुम, बिल्कुल हो जाएगा। मोबाइल खोलो, सट सट एक सवाल किया, सही हुआ, आगे बढ़ गए, गलत हुआ एक बार देख लो, इस तरह से करो। लोग आठ आठ सौ सवाल लगा के भेज रहे हैं यार मुझे डेली। भाई आपको आरओ के एग्जाम के दिन 200 सवाल अटेम्प्ट करने हैं, उससे पहले आप हैबिचुअल होने चाहिए डेली कम से कम सत आठ सौ सवाल लगाने के। इतनी हैबिट बनाओगे अपने आप को, ग्रिल करना अगर सीखोगे ना तभी बन, बन पाओगे। ये जैसे एग्जाम को ऐसे मिनटों में निकालोगे, ऐसा नहीं होता है। आप लोगों में से कई लोग क्या है कि भाई आजकल मार्केट में बहुत सारे लुल्ल कोचिंग वाले आ गए हैं। समस्या ये है इस बार आरओ की फॉर्म क्यों भरेगा ग्यारह लाख, पता है आपको? ये इसलिए भरेगा, देखो आरओ में जनरली यूपीपीएससी का क्राउड होता है, उनको पता है कि भाई यूपीपीएससी का जो है स्पेसिफिक एक पैटर्न है, स्पेसिफिक फैक्ट वो पूछते हैं, उनके पैटर्न को ही फॉलो करके आप निकल सकते हो उससे, ठीक है। अब समस्या ये हुई कि इस बार कई सारे जो वनडे छोटे मोटे एग्जाम्स के कोचिंग वाले हैं, उन्होंने भी सारे अपने स्टूडेंट को मोटिवेट कर दिया कि जाओ जाओ तुम भी जाओ, तुम भी निकाल दोगे, तुम भी जाओ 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 जाओ, आ जाओ आ जाओ आ जाओ, तुम तुम तब चला देंगे। ये वो लोग हैं जो एसएससी जीडी का एग्जाम नहीं क्लियर करवा पाते हैं, ये अपने स्टूडेंट को बरकरार रहे हैं कि ये हम RO ARO निकाल देंगे। आप समझ रहे हो, इनका जो मेन टीचर है वो ना निकाल पाए इसका प्री। तो ये चीजें हैं, समझिए बात। स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज की टेस्ट सीरीज को कुछ लोग बोल रहे थे कि भाई टफ है। यार एक बात बताइए आप, जब 2021 का पेपर टफ है, RO ARO का प्री हमेशा प्री से, जो पीसीएस के प्री से थोड़ा टफ होता है, ये बात सबको पता है, आपको टफ एग्जाम देने जाना है, तो क्या हम बाकी जो लुल्लू कोचिंग वाले हैं, लुल्लू कोचिंग वाले जो लुल्लू उनके ओनर भी है, वो लुल्लू टाइप की जो टेस्ट सीरीज दे रहे हैं बिल्कुल इजी सी, जिसमें कई सारे स्टूडेंट के सौ में डेढ़ सौ नंबर आ जाते हैं, उनमें उन, उनको क्या हासिल होगा? वो लोग बेवकूफ बना रहे हैं, उनको सच्चाई नहीं दिखा रहे हैं। ये हमने स्टूडेंट को अपने सच्चाई दिखाई है।
कि भाई जो आयोग का जैसा पैटर्न है वही बात हम बता रहे हैं, कोई ऐसी बात ना लगे आपको। अगर आपने स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज की टेस्ट सीरीज फॉलो करी है ऑनलाइन ऑफलाइन वाली, तो आप easy, moderate, analytical, conceptual, factual सारे तरीके के हमने सवालों से रूबरू करा दिया है कि आयोग चाहे जैसा सवाल पूछ ले। ऐसा लगेगा आपको कि आप स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज की पेड क्विज और टेस्ट सीरीज सॉल्व कर रहे हो, समझ रहे हो? तो जब जो चीजें आती हैं टफ, उसके लिए टफ ही क्वेश्चन और इजी मॉडरेट की सबकी प्रैक्टिस कराएँगे ना हम। ये तो है नहीं कि भाई एग्जाम आ रहा है मॉडरेट टू टफ, हम करा रहे हैं बिल्कुल लुल इजी क्वेश्चन की प्रैक्टिस। और बाकी ये जो लुल्लू कोचिंग वाले हैं लोग क्या करते हैं मैं आपको बताता हूँ, ये लोग टेस्ट सीरीज ही नहीं बनाते हैं यार। स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज जो है ओरिजिनल कंटेंट मेकर है, हम खुद कंटेंट डेवलप कर देते हैं यार। एमपीपीएससी का देखो अभी सिलेबस चेंज हुआ, तुरंत हमने डेवलप किया। वीपीओ की जो वैकेंसी आई थी सबसे पहले हमने सिलेबस डेवलप किया था, उसके बाद आज सारे लुल्लू कोचिंग वाले पढ़ा रहे हैं हमारा चुरा चुरा के। ये है जीवन की सच्चाई। एक्सेप्ट करिए, पढ़ना चालू करिए, मेहनत लगेगी, डरने अरने की कोई जरूरत नहीं है। लास्ट टाइम पे किसी फैक्ट पे कंफ्यूजन हो जाए छोड़ दो, इतना ज्यादा उलझो मत। कुछ लोग लगे रह जाते हैं कि अरे ये सवाल मुझसे कोई नहीं हो रहा है, इतो तो मैं आज चल के लूँगा। अरे उसको तुम नहीं करके रहोगे, वो तुम्हें समय पेल रहा है, समझ रहे हो? इसीलिए पैटर्न पे रहिए, काम रहिए, कंपोज रहिए, चुपचाप एकांतवास में रह के पढ़ाई करिए। अंडरग्राउंड होने का टाइम आ चुका है, लास्ट के 20 दिनों का सदुपयोग करेंगे तभी निकलेगा कट ऑफ। अदरवाइज मैं एक बार बता रहा हूं, अगर आपने लास्ट के 20 दिनों में सिर्फ पढ़ाई पढ़ाई की तो बहुत मुश्किल है आपका एग्जाम निकलना। प्रैक्टिस तो करनी ही पड़ेगी। Practice study for civil services के online offline test series plus paid quiz, इनमें से जो भी पॉसिबल हो जरूर करके जाना, काफी फायदा मिलेगा और एक्चुअली आयोग के पैटर्न पे रहोगे आप। बाकी आप लोग बताओ तो फिर मैं जो इंपॉर्टेंट वीडियो मैंने बताया, जैसे करंट अफेयर का पापा वीडियो तो कल आ ही जाएगा यूट्यूब में, उसको आप फ्री टेलीग्राम में हम शेयर कर देंगे, देख लेना। ठीक, दूसरा नंबर का मैंने वीडियो बताया हिंदी का, वो ऑलरेडी दे चुके हैं, सत्तर अस्सी हजार लोग उसको देख भी चुके हैं। अगर आपको ना मिले कमेंट करो, तुरंत हम दे देंगे आपको। ठीक है, ज्योग्राफी का पापा वीडियो भी हमने दे दिया है, उसको देख डालो, और हिस्ट्री का भी दे रखा है, पॉलिटी लिस्टिंग भी दे रखा है। कोई भी अगर आपको वीडियो ना मिले तो आप बताइएगा कमेंट करके, तुरंत हम आपको यहाँ पे प्रोवाइड करेंगे कमेंट सेक्शन में। ठीक है, बाकी कोई और डाउट हो आपका, कोई और जो है सवाल आ रहा हो मन में लास्ट टाइम पे, कुछ खोड़पेच हो रहा हो दिमाग में, यहाँ पे पूछिएगा, बिल्कुल जोरदार तरीके से जवाब दिया जाएगा। बाकी भैया 22 जनवरी 2024 को प्रभु श्री राम आ रहे हैं, तो बोलो जय श्री राम। दिवाली पूरा देश मना रहा है, इसलिए हम भी कहेंगे जय श्री राम। जो के लोग।